नमस्ते सदावत सले मात्र भूमे त्वया हिंदु भूमे सुखं अरद्धितो हम महामंगले पुन्यभूमे त्वदर्थे पतत्वे शकायो नमस्ते नमस्ते प्रभोशक्तिमन हिंदु राष्ट्रांग भूता इमे सादरंत्वान्नमा मोवयं त्वदियाय कार्याय बद्धाकटियम शुभामा सिशन्देही तत्पूर्तये इस मुद्धे की सियासत को समझेए कॉंग्रिस की एक मजबूत स्तंब वो राष्ट्रपती बने तो कहा जा सकता है कॉंग्रिस की वज़ा से मगर अब राष्ट्रपती पूर्व राष्ट्रपती प्रणा मुखरजी जो हैं वो जा रहे हैं आरेसस के दीखशांत समारों में इसमें न सिर्फ कॉंग्रिस असहज नजर आ रही है बलकि उनकी बेटी ने भी यानि की शर्मिष्टा मुखरजी ने भी कह दिया है कि आप वहाँ जातो रहे हैं आप क्या बोलेंगे इस पर कोई नहीं सुनने वाला है इस पर सियासत होगी जी हां सियासत होगी और आपकी अपकी छवी को नुकसान पहुंच आने की कोशिश की जाएगी जियां जबर्दस विवाद है प्रणमुखर जी के नाकपूर यात्रा को लेकर हम आपको बता दें कि स्वयम सेवकों के संग शिक्षावर के दीखशान समारों में शाम साड़े छे बजे उन्हें भाशन देना है करीब 708 स्वयम सेवक उनके सामने होंगे आज जब वो इस दीखशान समारों को संबोधित करेंगे ये है नाकपूर के रेश्मी बाग में है गवार स्मृती मंदिर जहां पर ये भाशन होना है 25 पन्नों का अंग्रेजी में भाशन जो कि करीब 30 मिनिट होगा हमारी निगाह होगी कि दरसल इस भाशन में कहते क्या है प्रणा मुखर जी भाशन में भारती संस्कृती और संग के योगदान का जिक्र होगा अब देखिए अगर प्रणा मुखर जी इस बात का जिक्र करते हैं तो कही न कहीं सीधा टकराव हो जाता है कॉंग्रेज की अपनी सियासत से जी हां जिस बल्लब भाई पटेल के बारे में बार बार बीजेपी जिक्र करती है उनके भी अपनी क्या राय थी RSS के बारे में उनका एक सॉफ्ट करना जरूर था मगर उन्होंने तल्ख तेवर जो अपनाए थे ABP नियुस समात अविकास बदोर यह इस वक्त मेरे साथ जुड़ रहे हैं सीधे नाकपो से जबर्दस सियासत इस पर विकास मगर प्रणा मुखर जी सामने जा रहे हैं दीक्षान समारू में वो बोलेंगे मगर क्या बोलेंगे इस पर हमारी निगाह होगी जी है बिलकुल प्रणा मुखर जी का जो भाशन होगा पूरवरास्वती होने के नाते उनको लिखित भाशन पढ़ना होगा वहाँ पर प्रोटकॉल के तहट 25 पंदों का ये भाशन है जिसको तयार किया गया है पूरा भाशन अंग्रीजी में है बीच बीच में संस्कृत और हिंदी के शब्दों का भी इस्तेमाल है और इस भाशन के दोरान प्रद्रवोकर जी तकरीवन 20 से 30 मिनिट का वक लेंगे पूरे भाशन को पढ़ने के लिए आरेसस के इस कारिकरम में वे जब भाशन दे रहे होंगे तो भाशन संस्कृती और संग का आरेसस का योगदान पर भी अपने भाशन के दोरान वो कुछ बाते रखेंगे लेकिन इस पस्त नहीं है भी कि exactly वो क्या बाते कहेंगे लेकिन इतना तह है कि भाशन संस्कृती और संकी योगदान पर उसमें चर्चा करेंगे जी हाँ इसकी स्थापना जैसे कि आप जानते हैं कि 1925 में हुई थी देश की आजादी से पहले डॉक्टर केशव बलिराम हिटगवार ने RSS की स्थापना की थी यही नहीं पहली शाखा 1925 में नाकपुर में लगाए गई थी यही वज़ा है कि इसका केंदर इसकी नब्स दरसल नाकपुर ही है देश भर में करीब 69,000 शाखाएं संचालित होती हैं और इसे बल मिला है पिछले चार सालों में मुदी सरकार के बनने के बाद 30 प्रतिशद जैसे के हमने कहा ना बल मिला है 30 प्रतिशद बढ़ गई है RSS की शाखाएं और यही वज़ा है कि कांग्रिस जो है इसकी आलोच ना करती आए देश के 95 फीस्दी हिस्से में RSS की मौजूदगी है और यही वज़ा है कि BJP की चुनावी मशिनरी में एक खास किरदार RSS के कार करता निभाते हैं क्योंकि आप देख सकते हैं कि करीब 95 फीस्दी भारत पर उनकी मौजूदगी है RSS के 60 लाग से भी जादा स्वयम सेवक हैं आप सो सकते हैं कि जब 60 लाग सेवक हैं तो वो सियासी तोर पर BJP के कितनी मदद कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि RSS जो है उसकी मौजूदगी और RSS की अगर हम बात करें तो उसका एक तरह से राजनीतिक अंग BJP को माना जाता है हलकि RSS खुद को एक राजनीतिक संगठन नहीं बताता और शात्र संगठन की बात करें तो अखिल भारती विद्यारती परशद उसका शात्र संगठन है किसान संगठन भारती किसान संग और पिछले कुछ दिनों में आपको याद होगा कि सरकार की एकनॉमिक पॉलिसीज पे तलक तेवर भारती किसान संग ने अपनाए हैं और वो सत्ता के लिए असाहिष्टा की स्थिती बनी रहती है मजदूर संग भारती मजदूर संग है वहां का और उसने भी मजदूनों के मुद्दों को उठाया है और धार्मिक संगठनों की बात करें तो विश्व हिंदू परिष्टन, बजरंगदल, दुर्गावाईनी ये छोटी छोटी जिसे के हम कहते हैं संगठन हैं जो की RSS से जुड़े हुए हैं इसका एक मुसलिम संगठन भी है राश्ट्रिय मुसलिम मंच और इसके कई सदस से हैं आपको हैरत होगी बड़ी तादाद में राश्ट्रिय मुसलिम मंच जो हैं वो इसके और साथी समाच कल्यान की बात करें तो सेवा भारती, RSS से जुड़ा हुआ है महिला संगठन, राश्ट्रिय सेविका समिती तो ये तमाम संगठन हैं जो RSS से जुड़े हुए हैं जिससे उसकी ताकत इस कदर सामने उभर कराती है और फिर एक आदिवासी संगठन भी है बनवासी कल्यान आश्रम तो आप देख सकते हैं RSS की मौझूदगी किस कदर पूरे देश में है 95 फीसदी हिसे में स्वदेशी जागरण मंच आप जानते हैं कि अकसर सरकार की कैपिटलिस सोच से एक तकराव की स्थिती पैदा हो जाती है पूजी वादी सोच से तकराव की स्थिती अकसर पैदा हो जाती है और प्राथमिक शिक्षा की बात करें तो सरस्वती शिशु मंदिर जो की खासा लोगप्री है और कई लोग अपनी शिक्षा जो है वहां से हासल करते हैं और ABP नियु समवाता सरिता कौशिक करीब काफी करीब से उन्होंने RSS पे निगाह रखी है उनकी रिपोर्ट में देखिए कि कौन है वो स्वयम सेवक जिने आज पूरवराश्पती प्रणब मुखर जी सम्बोधित करने के लिए प्रणब मुखर जी नाकपुर आए हैं इतना विवाद जेल कर क्या करते हैं ये स्वयम सेवक संग के जिनके लिए प्रणब्दा आज यहाँ पर भाशन करेंगे बहुत ही इंट्रेस्टिंग है ये जो स्वयम सेवक है ये 709 स्वयम सेवक है जो संका ये सबसे बड़ा ट्रेनिंग परोग्राम जिसे तृत्य शिक्षा वर्ग कहते है वो कर रहे है और इसमें 205 सबसे जादा स्वयम सेवक जो है वो 26 से 30 वर्ष के आयू के गट में है और 178 स्वयम सेवक ऐसे है जो 21 से 25 वर्ष की आयू में है इसका एवरेज इस ट्रेनिंग प्रोग्राम का की एवरेज आयू ये 30 साल की है सबसे एहम ये है कि इसमें 186 ऐसे स्वयम सेवक है जो आगे जाकर संग के प्रचारक बनने वाले है और आगे जाकर भी संग का काम करने वाले है इसमें 113 विद्यार्थी है और 501 खुद का उद्योग करने वाले लोग है काफी उच्च शिक्षित है संग का ये ट्रेनिंग प्रोग्राम क्योंकि इसमें graduate का आकड़ा सबसे स्यादा है 375 लोग graduate है तो post graduate 191 स्वयम सेवक है इसमें PhD करने वाले भी स्वयम सेवक शामिल है इतना ही नहीं तो देश के अलग-अलग हिस्तों से ये लोग आये हैं और अपने उद्योग के साथ-साथ बाकी भी प्रोफेशन से तालुक रखने वाले लोग है इंट्रेस्टिंग बात ये है कि इसमें 117 लोग ये शिक्षक है जो संग का ये ट्रेनिंग कैंप कर रहे हैं हम चान सकते कि आगे जाकर जरूर शिक्षकों के माध्यम से भी संग की विचारधारा का प्रचार जरूर होगा कई भाषाओं के स्वयम सेवक यहाँ पर शामिल है इसमें हर एक राज्य की यो भाषा है उसके स्वयम सेवक तो है ही लेकिन साथ में खाशी, फौली, मैतिली, कोर्था, मेवाडी, पहाडी, तुली ये सारी भाशाए बोलने वाले स्वयम सेवक भी इस वर्ग में शामिल है संग का ये प्रैतन रहता है कि वो ये बताए कि संग जो है वो देश के हर प्रान से जुड़ा है, हर भाशा से जुड़ा है और सिर्फ एक ही राज्य या एक ही जाती या एक ही प्रान्थ में नहीं है जो के विरोधक कई बार बताने की कोशिश करते है लेकिन प्रणब्दा इस वर्ग को जो संबोधित करने जा रहे हैं उसका अगर विवरन देखा जाए तो बिलकुल ये साबित हो जाता है कि संग ने अपना जो प्रेजिंस है जो अस्तित्व है वो देश के हर कोने में अब कर दिया है कैमेरमन विंक टेशन आईडू के साथ सरता कौशिक एबीपी न्यूज नागपूर में वाजूद हैं एबीपी न्यूज समवाता विकास बदहौरिया और विकास बदहौरिया आरेसस के एक शाका में आज सुबह पहुँचे तो आरेसस के प्रशिक्षू दंड और घोश के साथ शारीरिक व्यायाम करते दिखे आए देखते हैं रिपॉर्ट हम इस वक्त नागपूर में डॉक्टर हेडगेवार भवन में हैं जो की संग का एक बड़ा यहां पर कारेला है और लेशिम बाग में यह स्तित है नागपूर में और यह तक स्वीरें आप जो देख रहे थे यह 700 वो स्वायम सेवक हैं जिन्होंने तिती वर्ष के वर्ग में हिस्सा लेने के बाद अब उनको पून रूप से सनातक घोशित कर दिया है संग के सिक्षन कारेक्रम के मुताबिक और जिस तरह से वो दंड चला रहे थे घोश हो रहा था और निध हो रहा था इनो दियने की कराटे घोश एने की ड्रम बैंड और दंड एने की जिस तरह से वो लाठी चलाते हुए शारेरेक प्रदर्शन करते हैं वो कर रहे थे ठीक उसी तरह का कारेक्रम जब प्रणाव मुखर जी पूर्वर प्रास्टपती प्रणाव मुखर जी यहां पर तिती वर्ग के स्वहम सेवको को संबोदित करने आएंगे तो उनके सामने भी ठीक उसी तरह का कारेक्रम होगा तकरीवन एक से डेड़ घंटा यह कारेक्रम चलेगा और इस कारेक्रम के दौरान वे सभी साथ सो स्वहम सेवक ग्राउन में मौजूद रहेंगे जिन्होंने टिती वर्ष का वर्ग पूरा क किया है और इस समय यह जो मेरे पीछे आप इमारात देख रहे हैं आरेसस का हेडगेवार भवन यहां पर उसी कारेक्रम से जुड़ी हुई और सुबह की प्राता कालीन शारे प्रदर्शन की प्रक्रिया यहां पर चल रही है और शाम को जिस वक्त प्रणव मुखर जी पू आपको रखे आगे